यस, तो अब हम जो करने वाले हैं, आ, हमारे पास मान लो एक रिंग दे रखी है, ठीक है, या एक कॉइल है मेरे पास। तो अब वो कॉइल ना इस तरीके से हमको थ्री डायमेंशनली सोचना है कि अगर मेरे पास ये कॉइल इस तरीके से दे रखी हो, ठीक है, थिंक थ्री डायमेंशनली, तो वो इस तरीके से, मतलब ये आगे की साइड है, मान लो आप फोन में देख रहे हो, लैपटॉप में देख रहे हो, तो एक आगे की साइड और लैपटॉप के पीछे की साइड, राइट। तो ये मेरे पास एक रिंग है और वो रिंग भी क्या है मेरे पास, उसके अंदर करंट फ्लो कर रहा है। तो हम MAGNETIC FIELD निकालना चाह रहे हैं एक एक्सियल पॉइंट पे। देखो एक्सियल पॉइंट क्या है, मान लो ये ये कंप्यूटर के आगे और अंदर की साइड है, तो यहाँ से सेंटर से एक लाइन जा रही है और हमें बेसिकली क्या निकालना है, वो इसके इस पॉइंट पे मुझे वो MAGNETIC FIELD निकालनी है, इस पॉइंट पे। तो मेरे पास यहाँ पे वो एक पॉइंट दे रखा है, तो मुझे इस पॉइंट पे अपनी वो MAGNETIC FIELD निकालने की कोशिश करनी है कि कितनी MAGNETIC FIELD निकल के आती है, ठीक है। तो अब जब मैं इस पी पॉइंट पे MAGNETIC FIELD निकालना चाहता हूँ तो वो कैसे निकालूंगा, और ये मेरे पास एक चार्ज कॉइल है। तो देखो अब चार्ज कॉइल का मतलब एक तरह से हम बोल सकते हैं कि इसके अंदर करंट चल रहा है, तो इसके अंदर करंट चल रहा है कॉइल के अंदर। तो पहले तो हमने सेंटर पे निकाल ली थी, ठीक है, इस बार वो सेंटर पे नहीं है बल्कि सेंटर से कहाँ पे, इस एक्सियल पॉइंट के ऊपर है, और यहाँ पे मुझे नेट MAGNETIC FIELD निकालनी है। ओके फाइन that. तो एक काम करते हैं, देखो भाई अब ये जो रिंग है, ये रिंग अगर मान लो इसके अंदर करंट चलता जा रहा है तो ऑफकोर्स सी बात है ये MAGNETIC FIELD हर डायरेक्शन में निकाल ली होगी, मतलब परपेंडिकुलर भी निकाल ली होगी, लेकिन मुझे तो इस पॉइंट पे निकालना है। तो अब अगर मैं सिंपल सी बात करूँ तो कुछ तो MAGNETIC FIELD ऐसी होगी ना जो जो यहाँ से जाके ठीक यहाँ पे सेंटर पे मिल रही हो, इससे कोई तो MAGNETIC FIELD होगी। मतलब ये थ्री डायमेंशनल ही है। देखो अब मैं यहाँ से तो नहीं बना के दिखा सकता क्योंकि यहाँ से तो वो बोर्ड के बाहर आ जाएगी, ये वाली आप देख पाओगे क्योंकि वो स्क्रीन के अंदर, स्क्रीन पर ही है, लेकिन ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा तो पीछे की साइड जा रहा है और ये वाला हिस्सा आगे की साइड आ रहा है, तो यहाँ से मैं निकलते हुए दिखा नहीं सकता क्योंकि आपको थ्री डायमेंशनली इमेजिन करना है। सोचो ये अंदर बाहर इस तरीके से क्या है, कॉइल बनी हुई है, और यहाँ से वो मेरे पास फाइनली MAGNETIC FIELD आ रही है। ओके, तो अब वो मेरे पास क्या होगा, तो ये इस तरीके से हर एक पॉइंट से बहुत सारी MAGNETIC FIELD आ रही है। तो अब हमें क्या करना है, देखो अब ना मुझे ना पता है कि हर डायरेक्शन में मेरे पास MAGNETIC FIELD बन रही होगी, तो यहाँ पे ये भी मेरे पास डीबी है और ये भी मेरे पास डीबी है। तो क्या अभी मैंने मैंने क्या सारे हिस्सों को कंसिडर कर लिया? नहीं, अभी मैंने सिर्फ ये वाला हिस्सा कंसिडर किया है। मान लो ये एक एलिमेंट है डीएल और मान लो ये भी एक एलिमेंट है डीएल, बहुत छोटा सा एलिमेंट है, तो दो डीएल से मैंने दो MAGNETIC FIELD निकलवाई। अच्छा, तो इस पी पॉइंट पे इस पी पॉइंट पे मेरे को पता है कि मेरे दो वेक्टर जा रहे हैं, एक तो इस नीचे वाले की वजह से इस तरीके से डायरेक्शन में MAGNETIC FIELD जा रही है और नीचे वाले से इस डायरेक्शन में MAGNETIC FIELD जा रही है। तो ये दो MAGNETIC FIELD हो गए मेरे पास, भाई डायरेक्शन तो वही रखी है ना मैंने, देखो तो दो मेरे पास MAGNETIC FIELD है। अच्छा अब एक काम करें, अगर मैं चाहूं तो एक काम कर सकते हैं, क्या मैं इन दो MAGNETIC FIELD के कंपोनेंट को रिजॉल्व कर सकता हूँ? तो कर लेते हैं, एक बार कोशिश करते हैं। तो देखो अगर मैं इनको रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा तो देखो ये डीबी है ऊपर, तो एक कंपोनेंट ये हो सकता है और एक कंपोनेंट ये हो सकता है, यस और नो, ठीक है। तो अच्छा देखो एक्चुअली में ना मेरे पास, अ, मान लो, मान लो अगर मैं बोलूँ कि ये इस पॉइंट पे कितने का एंगल बना रहे हैं, मान लो, अ, फाइव का, तो भाई ये जो मैंने बीच में से काटा था ऑफकोर्स ये भी क्या होगा, फाइव का होगा, ये एंगल भी फाइव, ये एंगल भी फाइव। तो अब ये कहता है कि अगर ये फाइव है ना तो फिर ये वाला एंगल भी फाइव है। तो अब बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज जाते हैं कि सर अगर ये फाइव है तो फिर ये फाइव कैसे हो गया। अच्छा मुझे एक बात बताओ, वही वाली बात हमेशा से मैंने समझाई है, ये 90 हुआ या नहीं हुआ? ये पूरा 90 है, राइट? और ये जो MAGNETIC FIELD आ रही है और ये जो कंपोनेंट है इसका ये भी 90 है, इजंट it? और ये भी अपने आप में ऐसे, ये भी पूरा 90 है। तो क्या फिर अगर ये पूरा 90 है और ये फाइव हो गया तो क्या मैं इसे 90 माइनस फाइव बोल सकता हूँ? इस वाले को, इस वाले को क्या मैं 90 माइनस फाइव बोल सकता हूँ? और हमें पता है ये पूरा का पूरा अपने आप में ये 90 है और फाइव ये हो गया, तो ऑफ कोर्स ही बात है ना, हो गया ना क्लियर, ये 90 होगा। भाई सिंपल सा कॉन्सेप्ट था क्या कि देखो ये मेरे पास सीधी लाइन थी और ये मेरे पास रेड वाला कंपोनेंट है, तो ये पूरा 90 हुआ। अब ये जो लाइन आ रही है डीबी वाली, डीबी वाली, और जो इस तरह का कंपोनेंट जा रहा है वो भी अपने आप में 90 है। तो भाई अब जब ये पूरा 90 है और हमें पता है कि अगर ये वाला हिस्सा देखो, अगर हमने ये वाले हिस्से को 5 मान लिया है, ये वाले हिस्से को, तो ये वाला हिस्सा क्या हुआ, 90 माइनस फाइव हुआ। अब ये पूरा का पूरा ये वाला 90 है अपने आप में, तो जब ये पूरा का पूरा 90 और ये 90 माइनस फाइव है तो ऑफकोर्स ये 5 ही तो होगा, तो ये 5 हो तो गया, सिंपल है भाई, ये 5 है, ये 5 है, तभी तो ऐसे रिलेशन बन पाएगा, ठीक है। ये वाला भी 90 है और अपने आप में ये भी एक 90 है, इस तरीके से। तो इस तरीके से अगर ये 5 है तो फिर ये वाला भी 5 होगा। बहुत सिंपल सा मैथमेटिक्स है, सिंपली समझ में आ गया होगा। तो मुझे एक बात बताओ, अगर ये डीबी था तो कहना इसे जिसके साथ फाइव होता है वो डीबी कॉस फाइव होता है, कॉस जुड़ता है उसके साथ। अच्छा, और जिसके साथ फाइव नहीं है वो क्या हो जाएगा, डीबी साइन फाइव। इसी तरीके से ये भी डीबी है, तो अगर ये भी डीबी है तो इसका मतलब इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो जाएगा, perpendicular component dB cos phi. इसी तरीके से ये वाला क्या हो जाएगा, डीबी साइन फाई।
अच्छा ये डीबी कॉस फाई और डीबी कॉस फाई क्या ये आपस में एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देंगे, क्योंकि वो ऊपर और नीचे जा रहे हैं, तो ये वाला कंपोनेंट और ये वाला कंपोनेंट आपस में दूसरे को इफेक्ट को कैंसिल कर देंगे क्योंकि नलीफाई हो गया ऊपर और नीचे, राइट। तो अब देखो, अब इस पी पॉइंट पे, ये पी पॉइंट जो था, ये एक्सियल पॉइंट जो था, तो इस एक्सियल पॉइंट पे सिर्फ कितने कंपोनेंट बचे, ये दो ही तो बचे, डीबी डीबी साइन थीटा। तो इसका मतलब क्या मैं ये ले सकता हूँ, हमने जो दो एलिमेंट माने थे, देखो एक एलिमेंट ये और एक एलिमेंट ये, तो दो एलिमेंट की वजह से मेरे पास दो ही तो कंपोनेंट आए, क्योंकि ऊपर वाले तो कैंसिल हो गए। तो कहना इसे दो एलिमेंट की वजह से मेरे पास क्या आया, two dB sine phi, yes और नो। तो दो एलिमेंट की वजह से अगर मेरे पास टू डीबी साइन फाई आया है, तो जरा बताना एक एलिमेंट की वजह से क्या आएगा फिर? तो दो एलिमेंट की वजह से टू डीबी साइन फाई, तो एक एलिमेंट की वजह से क्या आएगा, डीबी साइन फाई। कुछ लोग, कुछ टीचर्स तो दो एलिमेंट मानते ही नहीं है, वो एक ही एलिमेंट मान के कर देते हैं, तो, तो भी सही है, कोई दिक्कत थोड़ी है, ठीक है भाई। अच्छा मान लो ये सेंटर से यहाँ से, अ, मान लो, अ, ए डिस्टेंस अवे था, और ये मान लो ये मेरे पास किसकी रेडियस है, ये उस कॉइल की रेडियस है। कुछ लोग इसको आर मानते हैं, कुछ लोग इसको ए मानते हैं, जैसा मन करे वैसा कर लो आप। तो जरा बताना ये वाला पॉइंट से, ये वाला, ये इस कॉर्नर से ये वाला डिस्टेंस कितना होगा, क्या नहीं इसे ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर, भाई ये 90 है ना पाइथागोरस, ये आर जो है ये रे-, रेडियस ऑफ कॉइल है, और ये ए क्या है, उसके सेंटर से एक्सियल पॉइंट का डिस्टेंस है। तो ये कितना हो जाएगा इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का, तो ये रूट ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर हो गया। अच्छा और ये फाई है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, तो अब ये अगर मेरे को एक एलिमेंट के लिए डीबी साइन फाई है तो डीबी कैसे निकालते हैं, हमें पता है बायोट सावर्ट लॉ से निकलता है डीबी, तो, तो मैं डीबी की जगह पे क्या लिखूंगा, तो डीबी की जगह पे हमें पता है Biot Savart law, mu naught by four pi I D L sine theta, sine theta यहाँ पे 90 है, मैक्सिमम है, तो साइन थीटा मेरे पास कितना हो जाएगा, डीबी वाला साइन थीटा तो वो तो मैक्सिमम है, I D L sine theta maximum, और ये मेरे पास क्या हो जाएगा, आर का स्क्वायर। अच्छा आर का स्क्वायर कैसे हुआ, देखो उस पॉइंट का और यहाँ का डिस्टेंस कितना हुआ, यही तो हुआ ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर, ये रहा भाई, यहाँ पे एलिमेंट है, ये रहा एलिमेंट और ये रहा पी पॉइंट, तो इसके बीच का डिस्टेंस कितना हुआ, रूट का ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर, राइट। तो आई कैन से दैट कि ये मेरे पास हो जाएगा रूट का ए का स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर का होल स्क्वायर होता है ना, साइन, साइन थीटा अपॉन में आर का स्क्वायर, साइन थीटा तो 90 है, ठीक है। लेकिन अभी ये साइन फाई बचा हुआ है। अच्छा साइन फाई क्या होता है आप सबको बताओ, साइन फाई क्या होता है मेरे पास, अ, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस, राइट।
तो देखो ये ये फाई है मेरे पास, तो अगर ये मेरे पास फाई है तो परपेंडिकुलर क्या हुआ, क्या ना इसे ये आर हुआ परपेंडिकुलर, और हाइपोटेनियस क्या हुआ, ये हुआ रूट का ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर। तो ये परपेंडिकुलर हुआ और ये मेरे पास हाइपोटेनियस हुआ, तो कहना इसे आर अपॉन में रूट ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर। तो इसका मतलब साइन फाई मेरे पास कितना हो जाएगा, आर अपॉन में रूट का ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर, सिंपल। तो देखो ये स्क्वायर है तो स्क्वायर से रूट कट जाएगा, तो मेरे पास क्या आएगा, mu naught by four pi I D L, ये हो जाएगा मेरे पास ए स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर, और ये मेरे पास है आर का रूट का ए स्क्वायर प्लस का आर बाई टू। यस और नो? अच्छा देखो ये तो मेरे पास अभी क्या निकल के आ रहा है, सिर्फ एक एलिमेंट के लिए निकल के आया है, पर क्या मुझे सिर्फ एक एलिमेंट के लिए निकालनी थी MAGNETIC FIELD? नहीं, मुझे तो इस पूरी रिंग के लिए निकालनी है ना भाई। मुझे, मुझे तो अभी तो मुझे तो इस पूरी रिंग के लिए इस तरीके से देखो ये पूरी की पूरी रिंग है, तो ये जो पूरी की पूरी अपने आप में आप रिंग देख पा रहे हैं, तो अभी तो मैंने सिर्फ एक एलिमेंट की वजह से निकाला है इस पी पॉइंट पे यहाँ पे, तो मुझे तो इस पूरी की पूरी रिंग के लिए निकालना है। तो अगर मुझे इस पूरी की पूरी रिंग के लिए निकालना है तो फिर तो सिचुएशन अलग हो जाएगी, फिर तो मुझे इसे इंटीग्रेट करना पड़ता है। भाई अगर आपको एक एलिमेंट के लिए पता है और आपको पूरे के लिए निकालना है तो फिर तो आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, इजंट it? तो आ जाते हैं फिर, तो अब हमें इसे क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तो इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो अभी डीबी था, अब अगर मैं डीबी का इंटीग्रेशन करूंगा तो वो मेरे पास क्या हो जाएगा, कैपिटल बी पूरे के लिए। तो जब मुझे फिर इंटीग्रेशन इसका भी करना पड़ेगा। अच्छा सारे जितने भी कांस्टेंट है उनको बाहर निकाल लो, म्यू नॉट भी कांस्टेंट है, फोर पाई भी कांस्टेंट है, आई भी कांस्टेंट है। ये अच्छा देखो ये रूट का मतलब क्या होता है, वन बाई टू ही तो होता है। देखो ये है वन, इसके पावर वन और इसकी पावर वन बाई टू, तो वन प्लस वन बाई टू कितना हो जाएगा, क्या ना इसे डेढ़, डेढ़ का मतलब थ्री बाई टू, तो क्या मैं यहाँ पे इसे थ्री बाई टू लिख दूं, क्योंकि ये वन है और ये वन बाई टू है, रूट का मतलब वन बाई टू होता है। देखो अब ये आर भी आ जाएगा बाहर, लेकिन ये dl, dl is not constant, dl constant नहीं है। अच्छा बताओ अब डी, डीएल क्या होता है? अभी, अभी अगर मैं डीएल की बात करूं, डीएल का अगर मैं इंटीग्रेशन कर दूंगा, देखो ये डीएल था, अब अगर मैं इसका इंटीग्रेशन कर दूंगा तो कितने, तो टू पाई आर हो जाएगा, तो मैंने इसकी रेडियस are मानी थी, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, म्यू नॉट आई आर, और ये मेरे पास क्या हो जाएगा, टू पाई आर। कुछ टीचर्स इसको ए मान के भी चलते हैं, तो अगर वो ए मानेंगे तो आर के जगह पे ए हो जाएगा, सिंपल। तो फोर पाई और ये मेरे पास क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस का आर का square three by two, right. क्या कुछ चीजें कट रही हैं? पाई से पाई कट गया, टू टू जा फोर, क्या कुछ और कट रहा है? और तो नहीं कट रहा है। तो फाइनली मेरे पास MAGNETIC FIELD कितनी आ जाएगी, म्यू आई आर स्क्वायर, भाई आर भी है ना यहाँ पे देखो, mu I R square, uh, two A square plus का आर का square three by two. So this is how we can find out the total magnetic field, ठीक है, फॉर द एक्सियल रिंग। तो कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर। तो इस तरीके से मैंने मैग्नेटिक फील्ड निकाल लिया है। तो इस तरीके से मैंने मैग्नेटिक फील्ड फाइनली निकाल ली है। तो अब मैं यहाँ पे, अच्छा मान लो मैंने बोला ना कुछ टीचर्स क्या करते हैं, कुछ टीचर्स इस रिंग को यहाँ पे इस वाली रेडियस को तो ए मानते हैं और इस डिस्टेंस को आर मान के चलते हैं। तो हम कैसे करेंगे? अरे तो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तो बस, बस क्या हो जाएगा, तो देखो अगर मैं ये मान के चलता तो क्या हो जाता ऊपर mu naught I A square, yes और नो, और नीचे क्या हो जाता, और नीचे तो वही रहेगा भाई, तो नीचे ये हो जाता two R square A square three by two. तो कोई दिक्कत थोड़ी है, ठीक है। तो फॉर्मूले में अगर टीचर इस, इस रेडियस को ए मान के चल रहे हैं तो ऐसे लिखना है, लेकिन रेडियस को अगर रेडियस ही मान के चल रहे हैं और डिस्टेंस को ए तो ये करना है, ठीक है। तो दिस इज क्वाइट सिंपल। तो ये मेरे पास एक्सियल रिंग के, अच्छा तो ये क्या था, हमने क्या पढ़ा ये, ये हमने देखा है कि अगर कोई भी मेरे पास करंट कैरिंग रिंग होती है और अगर उसके एक्सियल पॉइंट पे मुझे मैग्नेटिक फील्ड निकालना होता है तो उसके लिए फॉर्मूला आता है mu I A square two R square plus का A square three by two. अच्छा इस पे एक क्वेश्चन और आता है। अब वो क्वेश्चन कैसे आता है, देखो ये इस तरीके से आता है। एक रिंग आपकी ये है, ठीक है, वो इस तरीके से रखी हुई है, और एक रिंग आपकी मान लो ये है, और आपको इस पी पॉइंट पे क्या निकालना है, ठीक सेंटर पे रखा हुआ है ये मान लो, इस पे आपको नेट मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। अच्छा मुझे एक बात बताओ यार, अगर, अगर यहाँ पे भी करंट चल रहा है और यहाँ पे भी करंट चल रहा है, दोनों की रेडियस भी सेम है, मान लो ये भी आ रहा है ये भी आ रहा है, तो ये दो कॉइल है और यहाँ पे सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड बतानी है। तो देखो एक की वजह से मान लो मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से आ रही होगी, दूसरे की वजह से ऐसे, राइट। तो अगर मैं बोलना चाहूँ तो देखो एक, एक मैग्नेटिक फील्ड का फर्क ऐसे करके आ रहा है, मान लो ये कॉइल क्या थी वन और ये कॉइल क्या है मेरे पास टू, तो कॉइल वन की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इधर की साइड आ रही है, कॉइल टू की वजह से मैग्नेटिक फील्ड इधर की साइड आ रही है। तो कहना इसे एक नेट फोर्स लगेगा, मान लो ये भी बी है और ये भी बी है, तो रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं, ये रिजल्टेंट ऐसे तो आएगा, तो रिजल्टेंट कैसे आएगा मैग्नेटिक फील्ड का, कहना इसे बी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, क्योंकि देखो दोनों मैग्नेटिक फील्ड की रेडियस सेम है, करंट सेम है, तो मैग्नेटिक फील्ड भी सेम ही आएगी। तो कहना इसे it would become root two का बी, यस और नो। देखो यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, मैं इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा लेता हूँ क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है। अच्छा मान लो, सपोज करो, जैसे मान लो मेरे पास एक ही रिंग है, ठीक है, तो इस रिंग के अंदर मान लो करंट चल रहा है, ठीक है, करंट चल रहा है, एक ये पॉइंट है पी, तो इस रिंग की वजह से इस पी पॉइंट पे कितनी MAGNETIC FIELD आई है, मान लो बी, ठीक है, बी MAGNETIC FIELD आई है। अब एक कह रहा है क्वेश्चन कि यहीं पर ही मैंने पास एक और कॉइल रख दिया, लेकिन वो ऐसे रखी है, तो इस कॉइल की वजह से भी इस पॉइंट पे कुछ ना कुछ MAGNETIC FIELD आ रही होगी, राइट? तो उसकी भी MAGNETIC FIELD कितनी है मेरे पास, बी। अच्छा देखो, अब पहली वाली कॉइल से MAGNETIC FIELD की डायरेक्शन तो इधर की साइड आती है ना, और ये जो दूसरी वाली कॉइल है, इस दूसरी वाली कॉइल से MAGNETIC FIELD किधर की साइड जाएगी, ऐसे बाहर निकलते हुए इधर की साइड, यस और नो? तो इसका मतलब इस पी पॉइंट पे कितनी MAGNETIC FIELD आ रही है, कहना इसे दो, एक आ रही है इस वन की वजह से और एक आ रही है इस टू की वजह से, यस और नो? अभी कह रहा है कि इस पी पॉइंट पे रिजल्टेंट MAGNETIC FIELD निकालो, तो देखो ये भी बी था और ये भी बी था, तो रिजल्टेंट कितना बनेगा, रिजल्टेंट बीच में ही तो बनेगा, वेक्टर में पढ़ा है ना हमने। अगर मैं, अगर मैं तुम यहाँ से मान लो तुम लोगों को यहाँ से खींचूं और यहाँ से भी खींचूं, तो तुम लोग कहाँ पे आओगे, बीच में नहीं चले जाओगे? सिंपल रिजल्टेंट, तो रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या होता है रिजल्टेंट का, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, ये 90 पे है तो, तो इसका मतलब बी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, कहना इसे रूट टू का बी, बी स्क्वायर से रूट टू हट गया, मतलब रूट हट गया, तो रूट टू बी आ गया, यस और नो? तो अब बी का फॉर्मूला हमने पहले ही निकाल रखा है, मान लो अगर ये रेडियस मेरे पास क्या है आर, तो अभी हमने क्या पढ़ा फॉर्मूला याद है ना, म्यू आई आर का स्क्वायर, रिमेम्बर टू ए का स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर थ्री बाई टू। तो बताओ ये आंसर निकल के आया या नहीं आया, रूट टू टाइम्स। भाई एक कॉइल होती तो सिर्फ इतना हिस्सा आता, अब दो कॉइल है तो दो कॉइल से रूट टू हो गया, क्योंकि रिजल्टेंट निकालते हैं ना। Is that clear? So this is how we can find out the net resultant effect. अच्छा मान लो अगर मैं तुमसे बोलता कि मान लो मेरे पास अगर, अगर मान लो एक पॉइंट है पी, ठीक है, सर मुझे ध्यान सुनना, एक कॉइल ये है, एक कॉइल ये है, एक कॉइल ये है और एक कॉइल ये है, और बीच में ये सेंटर है पी, तो यहाँ पे MAGNETIC FIELD कितनी आएगी, MAGNETIC FIELD इसकी वजह से मान लो ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, तो नेट रिजल्टेंट MAGNETIC FIELD कितनी आनी चाहिए इस पी पॉइंट पे? देखो इस वन की वजह से MAGNETIC FIELD इधर की साइड आएगी, यस और नो? टू, तो टू की वजह से इधर की साइड जाएगी, थ्री की वजह से MAGNETIC FIELD इधर की साइड आएगी, और फोर की वजह से MAGNETIC FIELD इधर की साइड आएगी। और ये सारी कॉइल एक जैसी हैं, सेम करंट भेज रहा हूं, अगर डिफरेंट करंट भेजूँगा तो अलग हो सकता है, रेडियस अलग है, करंट अलग है, तो फर्क आ जाएगा, लेकिन सब कुछ अगर सेम है तो ये वाला कैंसिल इससे हो गया, ये वाला कैंसिल इससे हो गया, तो क्या बीच में कोई नेट MAGNETIC FIELD बची?
नहीं बची, जीरो आ गया। क्यों? क्योंकि इन, इसने इसके इफेक्ट को कैंसिल कर दिया और इसने इसके इफेक्ट को कैंसिल कर दिया, तो इन लोगों ने एक दूसरे को इफेक्ट को कैंसिल कर दिया, इसलिए क्या आ गया मेरे पास net effect zero. Clear that? Very simple. So इस टाइप के क्वेश्चन आई होप, अ, हम लोग कर लेंगे, ठीक है, जो कि एक एक्सियल पॉइंट के ऊपर होते हैं। तो हमने, अ, एक्सियल पॉइंट पे कितनी MAGNETIC FIELD होती है ये कर लिया। आई होप समझ में आ चुका होगा।